कमजोरी सब में होती है, पर कमजोर सिर्फ वही होता है जिसको अपनी ताकत पर भरोसा ना हो। ये सेल्फ डाउट जो है, ये सबसे बड़ा दीमक है। अच्छे भले इंसान का किरदार धीरे धीरे अंदर से खोखला कर देता है। बस इस दीमक को मारने की जरूरत है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 11 अगस्त के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले पंचांग से। तारीख 11 अगस्त 2024 है, दिन रविवार का है और आज के दिन आपसे मिलने के लिए हम मुंबई शहर में उपलब्ध हैं। अपना अपॉइंटमेंट बुक कराने के लिए आप इन नंबर्स पे संपर्क करके अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं और आमने सामने बैठ करके अपनी कुंडली का विश्लेषण कर अपने फ्यूचर के बारे में सही प्लानिंग कर सकते हैं। चलिए आज के विशेष एपिसोड में हम बात करने वाले हैं द्विपुष्कर योग की, फायदा क्या है और कैसे इस दिन का उपयोग किया जाएगा। पंचांग की बात करें तो संवत 2081 का श्रावण शुक्ल पक्ष चल रहा है, सप्तमी तिथि रहेगी, स्वाति नक्षत्र रहेगा और तुला राशि में चंद्रमा विराजमान रहने वाले हैं। राहुकाल का समय आज के दिन दोपहर के साढ़े चार बजे से लेकर छह बजे तक है, तो वहीं शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन आपको दो बार मिलेगा। सबसे पहले सुबह नौ बज के बारह मिनट से बारह बज के बारह मिनट तक और फिर से दोपहर में एक बज के इकतालीस मिनट से तीन बज के बारह मिनट तक। तो वहीं आज के दिन अगर कोई यात्रा करना चाहते हैं तो उत्तर दिशा में यात्रा शुभ साबित होंगी, पर पश्चिम दिशा, नैऋत्य दिशा और ईशान दिशा में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि आज के दिन यात्रा करने से पहले घी खा करके या सूंघ करके ही आप अपनी यात्रा आरंभ करें। फिर बात होती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आश्रय योग, केंद्रुम योग, कल्पद्रुम योग, अधम योग, शकट योग, वैशी योग, धन योग और सरल योग का आपको साथ मिलने वाला है। आज द्विपुष्कर योग है और कल श्रावण का सोमवार, तो आपके लिए इस समय में विशेष कवच का निर्माण किया जाएगा। जो आपकी समस्या है, आपकी कामना पूर्ति है, उसके लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। और स्क्रीन पे जो आप ये नंबर्स देख रहे हैं, इन नंबर्स पे संपर्क करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि अपनी समस्या अनुसार अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए किस कवच को धारण किया जाए। पर अगर वहीं आप ये जानना चाहते हैं कि जन्म कुंडली में जो दोष हैं उनके अनुसार जो समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं और जो आगे होंगी उनके लिए क्या किया जाए, क्या उपाय हो सकते हैं, तो उसके लिए अपने जन्म कुंडली की डिटेल्स और अपना एक सवाल इन नंबर्स पे आप नोट करवा सकते हैं। मैं स्वयं आपका कुंडली विश्लेषण कर आपको उत्तर अपनी टीम के द्वारा ज़रूर पहुंचाऊंगा।
मेरे टीम मेंबर्स आपकी पूरी सहायता करेंगे। तो वहीं हर कवच जो आप ऑर्डर प्लेस करेंगे वो आपके नाम और डिटेल्स देने पर ही बनाया जाएगा। ऐसे समय में कुछ विशेष कवच की आपको जानकारी दे रहा हूं। शनि की साढ़े साती हो या ढैया हो, ये समय को लेकर के लोगों के बीच में बहुत ज्यादा घबराहट पैदा होती है। मृत्यु हो, अकाल मृत्यु, विभिन्न रोग, अलग-अलग तरीके के कष्ट, व्यवसायिक हानि, अपमान, दुख, धोखा, द्वेष, ये सब भोगने पड़ते हैं। अपने कार्यों में अड़चने देखना, समय पर काम पूरा न होना, झूठे आरोप लगना, कानूनी समस्याओं में घिर जाना, लोगों द्वारा बार-बार साजिशों में फंसना या अपने ही लोगों का विरोधी बन जाना, गलत संगति तक का आप शिकार बन जाते हैं, व्यसनों के आदी हो जाते हैं। ये स्थिति साढ़े साती और ढैया में अवश्य ही देखने को मिलती है। और ऐसे में आवश्यक है कि साढ़े साती और ढैया के निवारण के लिए विशेष प्रयास किए जाएं, कोई ना कोई उपाय किया जाए जिससे कि आपको राहत मिल सके। और वर्तमान समय में मकर, कुंभ और मीन राशि को साढ़े साती चल रही है, तो वहीं कर्क और वृश्चिक राशि को शनि का ढैया चल रहा है। तो आप पांच राशियों को विशेष तौर पे शनि साढ़े साती और ढैया दोष निवारण कवच अवश्य पहनना चाहिए। फिर बात होती है लक्ष्मी प्राप्ति की, और लक्ष्मी प्राप्ति में जब संपूर्णता से अपने जीवन में समाहित करने की बात आती है तो वहां बात आती है अष्टलक्ष्मी की, यानी कि धन हो, यश हो, आयु हो, वाहन का लाभ हो, स्थिर लक्ष्मी हो, गृह लक्ष्मी हो, संतान लक्ष्मी हो और भवन लक्ष्मी। अगर आप भी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयास करते हैं लेकिन कमी निरंतर बनी रहती है तो अष्ट लक्ष्मी कवच आपको अवश्य धारण करना चाहिए है। ये आपके जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बना सकता है। फिर बात आती है द्वादश आदित्य की, यानी कि सूर्य के बारह रूपों की और उनकी पूजा अर्चना से अलग-अलग प्रकार के मनोरथ पूर्ण करने की। अगर आप भी झूठे दोषारोपण में, हार्ट प्रॉब्लम से परेशान हैं, अधिकार प्राप्ति में बाधा आती है, पिताजी के साथ में वैचारिक मतभेद रहते हैं, घर में दुख का वातावरण रहता है, तो द्वादश आदित्य कवच आपको अवश्य धारण करना चाहिए। फिर बात आती है दस महाविद्याओं की। दस महाविद्याएं क्या हैं? तो ब्रह्मांड की समस्त क्रियाकलापों को नियमित और नियंत्रित करने वाली शक्तियां जो हैं उन्हें महाविद्याएं कहा जाता है। अब वहीं आसुरी और दुष्प्रभावी शक्तियां भी इस सृष्टि में कभी भी संसार को सुव्यवस्था को छिन्न-भिन्न कर सकती और करती आई हैं। इन सभी दुष्ट प्रवृत्तियों को निरस्त करके दैवी शक्ति को स्थापित करना, यही दस महाविद्याएं हैं। और दस महाविद्या की शक्ति से आप भौतिक और आध्यात्मिक दोनों ही क्षेत्रों में प्रभावशाली बन जाते हैं। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सहित समस्त ऐश्वर्य और पद प्रतिष्ठा आपके हाथों में होती है। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल नहीं बदला जा सकता, लेकिन आने वाले कल को बेहतर बनाने का निर्णय अवश्य ही आज लिया जा सकता है। साल में कुछ विशेष पर्व होते हैं, कुछ विशेष दिन होते हैं जब कवच का निर्माण किया जाता है।
पिछले लगभग चार दशक से मेरे पिताजी ने आप सभी की मदद कवच के माध्यम से की है और इससे पहले मेरे दादाजी ने। अब मैं कवच के माध्यम से आपकी मदद करने की कोशिश कर रहा हूं। आगे निर्णय मैं आपके विवेक पर छोड़ता हूं। चलिए अब बात करते हैं आज के राशिफल की और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि से। तो आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा सेवेंथ हाउस में प्रवेश कर चुके हैं। अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं। ओवरऑल हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव सिचुएशन रहने वाली है, जिसके कारण सुख सुविधाओं की प्राप्ति जहां देखने को मिलेगी। फाइनली अपने लाइफ पार्टनर के साथ में अच्छा वीकेंड या ये कहें कि आज का दिन गुजारने का मौका आपको मिलने वाला है। घर परिवार का पूरा समर्थन यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो प्रेम वहां पर भी आपको बहुत ज़्यादा आज के दिन अपने ऊपर बौछार होता देखने को मिलेगा। ऐसे समय में यंगस्टर्स खास तौर पर अपनी कोई भी इच्छा प्रकट करना चाहते हैं तो बड़ा ही शुभ दिन है। यहाँ पे आपकी इच्छाओं को ज़रूर स्वीकार किया जाने वाला है। वाहन का सुख जहां प्राप्त हो रहा है तो वहीं व्यापारी वर्ग भी अच्छी तरीके से आज के दिन टेंशन फ्री होकर के कमाई करेंगे। और ऐसे समय में खास तौर पे कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी की बात हो या ये कहा जाए कि इस समय में लैंड प्रॉपर्टी बिल्डिंग के अंदर इन्वेस्टमेंट्स को लेके आप और ज़्यादा एक्टिवली सर्च करने वाले हैं। ये दिन गेन का है, अच्छे रिलेशंस डेवलप करने का है, तो वहीं सोशल गैदरिंग्स में इस समय में अपनी वर्थ को बढ़ाने का है। जहां मार्केट में गुडविल बढ़ रही है, लोगों के बीच में भी आपकी प्रशंसा आज के दिन बढ़ती हुई ही नजर आएगी। और ऐसे समय में यंगस्टर्स जो स्पोर्ट्स फील्ड से जुड़े हैं, आप इस समय में कोई ना कोई बड़ा खिताब जरूर जीतने वाले हैं। खाने पीने को लेकर शिकायतें खत्म होगी, तो वहीं गृहिणी भी ऐसे समय में अपनी कोई भी इच्छा अगर प्रकट करती है, ये कहा जाए जो रोमांटिक गेट अवे आप करने वाले हैं या रोमांटिक इवनिंग की जो प्लानिंग है वो यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा सुखद बनने वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। फिर बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं सिक्स हाउस में, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी फोर डॉट्स हैं। कंपैरेटिवली कल से सिचुएशन और ज़्यादा बेहतर है और आज के दिन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी है। दोनों हाथ घी में है तो सिर कढ़ाई में है। ऐसे समय में यंगस्टर्स खास तौर पे कोई भी एग्जाम देने वाले हैं, मॉक टेस्ट पेपर देने वाले हैं या तो फिर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे से आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। कर्ज से राहत जहां प्राप्त होगी तो कमाई भी इस समय में बहुत अच्छे से बढ़ने वाली है। खर्चों पर कंट्रोल रहेगा तो वहीं पे सेविंग्स इस समय में बढ़ते हुए घर परिवार के अंदर संतुष्टि पैदा करेंगी। भाग्य का भी ऐसे समय में साथ मिलेगा और पॉलिटिकल कनेक्शंस का यहाँ पर कहीं ना कहीं दबदबा होने के कारण, या ये कहें कि आपके पीछे किसी ऐसे पॉलिटिकल कनेक्शन का हाथ होने से हिम्मत ज़्यादा मिलेगी और अपने कामों के अंदर आप बेबाक होकर के आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे अगर व्यापारी वर्ग की बात कही जाए तो आप भी टेंशन फ्री होते हुए ये कहें कि कम से कम वर्कलोड के अंदर बहुत अच्छे से आज के दिन अपने काम को मैनेज करेंगे और अपनी टीम का प्रोत्साहन बढ़ाएंगे।
अब यहाँ पर यह भी देखा जाएगा कि घर के जो बड़े बुजुर्ग हेल्थ वाइज रिलेटेड परेशानियों से गुजर रहे थे या ये कहें मस्कुलर पेन से जो परेशानी आपको हो रही थी, फाइनली इस समय में कुछ हद तक वहाँ पर सुधार अवश्य देखने का मौका मिलेगा। दिन आपके लिए रिकग्निशन का है, दिन आपके लिए ग्रोथ का है, कमाई का है और अपने इंप्रूवमेंट्स लाइफ में लाने का है। तो इस समय का सही तरीके से अगर आप उपयोग करेंगे तो अवश्य ही ये दिन और ज़्यादा बेहतर बन सकता है। ऐसे समय में फैमिली के साथ में भी अगर कहीं बाहर घूमने की प्लानिंग करते हैं या ये कहें कि डिनर का प्लान बनाते हैं तो अवश्य ही सुखद वातावरण घर का और ज़्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की, तो आपके लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा आ चुका है, शेम तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं, 67 से 75% के बीच में यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है। अब इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा, कंपेयर टू कल से आज की सिचुएशन में कुछ ज़्यादा बेहतरी हुई है और ऐसे समय में थोड़ी दुनियादारी की समझ रखते हुए, थोड़ी चतुराई रखते हुए अपने काम को आगे बढ़ाना है। यहाँ पे ये कहूँगा कि नुकसान का जो फेज़ है वो यहाँ पे रिकवर करने का मौका मिल रहा है इससे पहले कि सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा आए। सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा की एंट्री जो होने वाली है वो तेरह तारीख की सुबह को होगी, तो उसके पश्चात हम फिर भी देखेंगे कि हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, अच्छी कमाई देखने को मिल रही है। पर उससे पहले आज के दिन फिर से एक ऐसा मौका है जहां पर अपनी प्रॉब्लम्स के लिए सॉल्यूशन ढूंढने का मौका आपको दिया जा रहा है। कोई भी कर्ज है तो कर्ज से बाहर निकलने का रास्ता यहाँ पे आने वाला है। खासतौर पे यंगस्टर्स जो हैं वो इस समय में किसी तरीके से साइड इनकम जनरेट करने की बात है या ये कहा जाए कि लमसम पेमेंट प्राप्त करने की बात है तो वो यहाँ अवश्य देखने को मिलेगी। वहीं पे इस बात का महिलाओं को खास तौर पे ध्यान रखना है कि आसपास के लोगों की बातों को ज़्यादा सीरियस नहीं ना लें। काफ़ी चीज़ें इस समय में आपके कान में डाली जा सकती हैं, आपको काफ़ी चीज़ें ऐसी बोली जा सकती है जिसको देख करके आपको इमीडिएट रिएक्शन देने का मन करे, पर इन चीज़ों से बच करके रहिएगा क्योंकि वही रिएक्शन को लेकर के बात का बतंगड़ बनाने के प्रयास आपके आजू बाजू वाले इस समय में करेंगे। अब ऐसे समय में जो यंगस्टर्स हैं, आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा, जहां पर बहुत ज़्यादा अच्छे से अपने आगे बढ़ने की सिचुएशंस देखने को मिल रही है, इनकम कमाने का मौका मिल रहा है, पर वहीं पे ऐसे समय में लोगों की नोक-झोंक कहें या फिर घर परिवार वालों का ही कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर के बार-बार पिन पॉइंट करना हो, ये इस समय में परेशान कर सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। फिर बात करते हैं कर्क राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं इस समय में फोर्थ हाउस में मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स से 67% सपोर्टिव सिचुएशन देखने को जरूर मिल रही है। अब ये सपोर्टिव सिचुएशन है, इस बात का ध्यान रखिएगा, पर ऐसे समय में घर के ही सदस्य जो हैं वो उत्तेजित करने वाले हैं, गुस्सा दिलाएंगे।
जान पूछ करके ऐसे काम करेंगे जिससे आप फ्रस्ट्रेट हो, इरिटेट हो, आपको आपके काम पे जाने से पहले किसी भी तरीके से मूड खराब कर दिया जाए ताकि आप रिएक्शन दें और उसी रिएक्शन को लेकर के आपके पीछे इस समय में वो पड़ जाएं। चाहे वो झगड़े के कारण हो, पैसों के कारण हो, आपको कोई काम दिया गया है उसके कारण हो, किसी भी तरीके से इस समय में आपको यहाँ पर डाउन लाने का प्रयास किया जा सकता है। ऐसे समय में इस बात का भी ध्यान दीजिएगा कि घर से जो आपको कनेक्शन टूटता हुआ नजर आ रहा है, वहीं बाहरी लोगों से यहाँ पे रिश्ते सुधर सकते हैं। उनसे support, emotional support, financial support ज़्यादा अच्छे से मिलने वाला है। पर कहीं ना कहीं इन कारणों से आपके परिवार के जो दुश्मन कहे जाएं या ये कहें कि आपके परिवार के जो हितैषी नहीं हैं, उन लोगों से इस समय में आपका झुकाव ज़्यादा बढ़ना ये घर परिवार वालों को, खास तौर पे माताजी को नहीं पसंद आने वाला है। वहीं घर परिवार में जहां मान सम्मान में कमी देखने को मिलेगी, फाइनेंशियली अगर जब बाहर जाते हैं कमाई के लिए, वहां पर अगर हाथ पैर मारे जाएं, ये कहें कि मशक्क़त की जाए, तो अवश्य कुछ हाथ में ज़रूर लग सकता है। यहाँ सेटिस्फैक्शन की बात नहीं होगी, पर कंप्लीट फेलियर दिन को कहने से उससे भी बच जाएंगे। तो इसकी तरफ आपको ज़रूर प्रयास करने चाहिए। मैं ये कहूँगा पर्सनल लाइफ और वर्क लाइफ को यहाँ पे सेपरेट रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पर्सनल लाइफ का यहाँ पे टच जो है आपके प्रोफेशनल लाइफ पे अगर पड़ा तो काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है, या ये कहा जाए स्टाफ जो है वो इससे रूट करके आपसे दूर जा सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं सिंह राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं थर्ड हाउस में, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं, पर वध तारा का साथ है। 85% सिचुएशन फिर भी आपके लिए पॉजिटिव रहेगी, जहां पे इस समय में फाइनली रेस्ट अपनी बॉडी को देना, जो फिजिकल पेन से गुजर रहे हैं, मेंटल टॉर्चर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, वहाँ से आपको अब कुछ रिलीफ देखने को मिलेगा। थोड़ा अगर पेशेंस रख करके काम किया जाए तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये एक ऐसी स्ट्रैटेजी आपको प्लान करने का मौका मिल सकता है, ऐसी कोई चीज़ आपके हाथ में लग सकती है जिससे फास्ट पेस्ड आपको ग्रोथ मिल सके। संतान से जहां लगाव होगा, शुभ फलों की प्राप्ति होगी, रिकग्निशन मिलेगा, वहां पे बस इस बात का ध्यान रखना है कि थोड़ा अपने इमोशंस पे कंट्रोल और पेशेंस रख करके ही आगे बढ़िएगा, तभी चीज़ों का सही तरीके से प्ले आउट होना और आपको उसका प्रॉफिट मिलना देखने को मिल पाएगा। गृहिणी भी ऐसे समय में इस बात का ध्यान रखिएगा, घर के अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें चल रही हैं, वहाँ पे आपका योगदान जो है वो सराहनीय रहने वाला है, अप्रिसिएशन ज़रूर मिलने वाला है, तो इसके लिए पीछे मत हटिएगा। सुख, सम्मान और प्रतिष्ठा जहां समाज में भी प्राप्त होगी, घर में भी प्राप्त होगी, तो दोनों ही तरफ से कमाई का मौका यहां पर मिलने वाला है। अब शुभ रंग रहेगा ऐसे में आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। फिर बात करते हैं कन्या राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा है सेकंड हाउस में, क्षेम तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 75% पॉजिटिविटी की है, सॉरी सपोर्ट की है, पॉजिटिविटी नहीं। अब इस समय में इस बात का ध्यान रखिएगा कि बस मेंटली बहुत ज़्यादा परेशान होना या ये कहें हाइपोथेटिकल सिचुएशंस बना करके परेशान हो जाना, वो यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलेगा। काम चल रहा है, घर परिवार वाले सब कोई आपकी बात मान रहे हैं, प्रशंसा भी करते हैं, आप जो काम कहते हैं वो आपका काम भी हो जाता है, पर कांस्टेंट कंपैरिजन किसी और के साथ में, किसी चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होकर के वहाँ से इमीडिएट आपको प्रॉफिट ना मिले, उस चीज़ को दिल पे लगा लेना, काम के अंदर बहुत मेहनत करना, उसके बाद में इमीडिएट उसका फ़ायदा ना मिलना, इन चीज़ों से दिल छोटा करते नजर आएंगे। और ख़ास तौर पे ऐसे समय में पुरानी बातों को लेकर के गड़े मुर्दों को उखाड़ करके यहाँ पे आप परेशानी लाते हुए नजर आ सकते हैं। अपने परिवार में ये कहें कि विवाद जो है उसको जन्म देते नजर आ सकते हैं। इस बारे में आपको थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है। जो व्यापारी वर्ग के लोग हैं, आप इस समय में ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि दूसरों के कहने में आके जो आप अपनी थिंकिंग में चेंजेस ला रहे हैं, अपने बिजनेस में चेंजेस ला रहे हैं, ये आपके लिए प्ले आउट सही नहीं करेंगे। यहाँ पे जो आपकी मार्केट में इमेज है वो धूमिल हो सकती है, तो इससे बच करके रहिएगा। तो वहीं घर परिवार के अंदर भी ऐसे समय में अपने लाइफ पार्टनर के साथ में नोक-झोंक जो है वो बढ़ सकती हैं। इस बारे में ध्यान देते हुए आपको यहाँ बहुत ज़्यादा अच्छे से आगे बढ़ना होगा। सपोर्ट है, सपोर्ट के कारण चीज़ों से बड़ी ईजिली आप मैनेज करते हुए आगे बढ़ेंगे, पर अगर मैनेज नहीं किया गया तो इन चीज़ों में उलझ करके दिन खराब कर बैठेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। फिर बात करते हैं तुला राशि की, तो राशि भाव में ही चंद्रमा है, साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव है। जिस चीज़ को हाथ लगा दोगे वो सोना बन सकती है। दोस्ती करना चाहते हो हाथ आगे बढ़ाइए, यहाँ पे आपको मना नहीं किया जाएगा। आनंदित रहेंगे, घर परिवार के साथ में माहौल बहुत बेहतर बना रहेगा। हर किसी से इंपॉर्टेंस मिलना, सम्मान मिलना, ये इस समय में देखने को मिलेगा। तारीफों के पुल आपके लिए बांधे जाएंगे। तो वहीं जो व्यापारी वर्ग है वो इस समय में कमाई के लिए जब निकलेगा तो दुखी होकर के वापस घर नहीं लौटने वाला है, क्योंकि जो इच्छा लेकर के बाहर निकला था वो इच्छा की पूर्ति इस समय में ज़रूर होगी। ऐसे समय में कहीं ना कहीं किसी फ्रेंड सर्कल के द्वारा भी आपको यहाँ पे नया बिजनेस मिल सकता है। ये कहें कि अच्छे इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स जो हैं वो इस समय में आपके साथ में जुड़ सकते हैं और प्रॉपर्टी से संबंधित इस समय में कोई ना कोई सुख की प्राप्ति अवश्य होने वाली है। अब यहाँ पर गृहिणी जो है, आप भी इस समय में ध्यान दीजिएगा कि कहीं ना कहीं लग्जरी आइटम्स की परचेज हो या फिर सोने चांदी में इन्वेस्टमेंट हो या ये कहा जाए ज्वेलरी की परचेज हो, वो इस समय में अवश्य देखने को मिलेगी। और क्योंकि द्विपुष्कर योग है तो ऐसे में आज के दिन खरीदारी इस चीज़ की करना यह आपके लिए अति उत्तम सिद्ध होने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए सिल्वर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की, और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं ट्वेल्थ हाउस में, अधिमित्र तारक का साथ और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी टू डॉट्स हैं। सिक्सटी परसेंट तक यहाँ पे सिचुएशन आपको सपोर्टिव मिल सकती है, पर इस बात का ध्यान रखिएगा, आलस, थकान, कमजोरी, ये तीन चीज़ें हैं सबसे बड़ी दुश्मन आज के दिन आपके लिए। जहां पर कोई भी काम करना चाहते हैं, कहीं पे भी निकलना चाहते हैं, तो आलस या फिर निकलने नहीं देगा, कमजोरी ज़्यादा जल्दी ला देगी और थकान जो है वो आगे दूसरे काम को करने से रोक देगी और इन कारणों से घर परिवार में विवाद आपके साथ में शुरू हो सकता है। फिर वो चाहे लाइफ पार्टनर का हो, माताजी और पिताजी का हो या छोटे भाई बहनों का, वो इस समय में झेलना ही पड़ेगा। अब ऐसे समय में इस बात का ध्यान रखिएगा, व्यापारी वर्ग के हैं तो खास तौर पे अपनी जुबान पे लगाम लगा करके इस समय में काम करना है, चाहे वो स्टाफ के साथ में बातें हो या क्लाइंट्स के साथ में। गुस्से को बैक सीट देते हुए फ्रंट सीट में बुद्धि के साथ में गाड़ी ड्राइव कीजिएगा, तभी चीज़ों को सही से हैंडल कर पाएंगे। ऐसे समय में कोई यात्रा कर रहे हैं, खास तौर पे अगर अकेले ही गाड़ी चला रहे हैं तो इस बारे में भी ध्यान दीजिएगा कि ध्यान हटा नहीं और दुर्घटना घट गई। तो इस कारण से जब बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है, बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर के चिंतन कर रहे हैं, तो गाड़ी चलाने से दूरी बनाए रखिएगा, वरना इस समय में दुर्घटनाग्रसित होना पड़ सकता है। अब यंगस्टर्स जो हैं, आप भी ऐसे समय में खाने पीने को लेकर के कुछ ज़्यादा ही मतभेद कर रहे हैं घर में, उसको लेकर के यहाँ पर तंज कसे जा सकते हैं आपके खिलाफ। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। फिर बात करते हैं धनु राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा है इलेवेंथ हाउस में, संपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी एट डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है और यहां पर हाथ डाल करके पैसा खींच निकालने का मौका है। जहां पैसे आपने किसी को दिए हैं, नहीं मिल रहे थे, आज के दिन जाकर के आप उस पैसे को लेकर के जरूर आएंगे। बाय हुक और बाय क्रुक कहा जाता है, प्रेम पूर्वक बात करोगे मिल जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं होता तो वहीं पे आप दूसरा स्वभाव भी दिखा बैठेंगे कि आज के आज रुपए चाहिए हैं और वो लेकर के पहुंचेंगे। ऐसे समय में घर परिवार में विवाह संबंध का तय होना, मेहमानों का घर में आना, घर के अंदर चार चांद लगाना, माहौल बहुत ही ज़्यादा सुखद होना, ये सभी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो स्वास्थ्य में भी सुधार यहाँ पे आ रहा है और घर के अंदर पिताजी के साथ में खास तौर पे संबंध जो हैं वो आपके बेहतर बनने शुरू करेंगे। ऐसे समय में व्यापारी वर्ग अगर यात्रा करने के लिए बाहर निकले, कमाई के लिए बाहर निकले, शॉर्ट टर्म की यात्रा है तो अवश्य ही इससे फ़ायदा मिलने वाला है। या कोशिश कीजिएगा कि आज निकले हैं और कल शाम तक वापस आ जाएं तो भी कोई चिंता की बात नहीं, क्योंकि इससे फ़ायदा आपको ज़रूर मिलने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। फिर बात करते हैं मकर राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा है टेंथ हाउस में, पर विपत तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी फोर डॉट्स हैं। एटी परसेंट सिचुएशन हम कहेंगे यहाँ पे पॉजिटिव है और इस पॉजिटिविटी के कारण सबसे ज़्यादा फायदेमंद स्थिति उन लोगों के लिए होने वाली है जो परफ्यूमरी का काम करते हैं, होटल और रेस्टोरेंट चलाते हैं, या ये कहा जाए लेबर इंटेंसिव काम ज़्यादा होता है। अगर आप इन फील्ड से जुड़े हैं तो मान करके चलिएगा कि इस समय में शानदार ग्रोथ देखने को मौका मिलेगा, बहुत अच्छी कमाई भी देखने को मिलेगी। या ये कहा जाए बैठे-बैठे में सामने से क्लाइंट्स चल के आ रहे हैं और आपको चूज करने का मौका मिल रहा है, तो वो स्थिति इस समय में अवश्य देखने को मिलेगी। प्रॉपर्टी से रिलेटेड बड़े डिसीजंस घर परिवार के साथ में इस समय में आप करेंगे और अपने काम के अंदर यहाँ बेगुना, जिसे हम कहते हैं कि सफलता मिले, बहुत ईजिली आपको सक्सेस मिले, बहुत ईजिली आपका नाम इस समय में हो, ये यहाँ पे चार चांद लगाने वाला है। और ऐसे ही समय में जो पैसा किसी से उधार लेना है या ये कहा जाए कोई इमीडिएट नीड के लिए आप पैसा लेते हैं तो वो आपका काम इस समय में आराम से निकल सकता है। यहाँ पे जहाँ कर्ज देने से लोग घबराते हैं, आज के दिन कर्ज देने से कोई मना नहीं करने वाला है। सामाजिक संबंध के अंदर जहां पर बेहतरी देखने को मिलेगी, घर परिवार में भी चीज़ों के अंदर अब खुशहाली या ये कहें कि जो परेशानियां थी, जो विवाद थे, उससे काफ़ी हद तक रिलीफ मिलने वाला है। सिचुएशन नॉर्मल होती नजर आएगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा है नाइन्थ हाउस में, विपद तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी फाइव डॉट्स हैं। सिचुएशन ट्वेंटी थ्री परसेंट सपोर्टिव है और इस बात का ध्यान रखिएगा। भक्ति भाव में लीन रहें, मंदिर जाएं और घर में बैठें तो मंत्र जाप करें। सबसे बेहतर इस समय में सिचुएशन यही है जो मेंटली पीस प्रोवाइड कर सकती है। उलझोगे तो परेशान होगे, काम पे जाओगे तो नुकसान पाओगे, घर परिवार के साथ में कहीं बाहर घूमने जाओगे, शॉपिंग पे जाओगे तो अपनी उम्मीद से ज़्यादा खर्च कराओगे। ये सभी चीज़ें इस समय में परेशानी का कारण बनने वाली है और इसके कारण कहूँगा कि घर परिवार के साथ में बाहर जाना है तो मंदिर जाइए, बेहतर है। अगर अकेले बैठे हैं तो मंत्र का जाप कीजिए, ज़्यादा बेहतर है। इन्हीं चीज़ों से इस समय में शांति प्रदान हो सकती है। ऐसे समय में यही कहूँगा कि कोई भी डिसीजन मेकिंग जो है आज के दिन करने से परहेज कीजिएगा, या खास तौर पे बहुत इमीडिएट रिएक्शन यहाँ पे देने से बचेगा, क्योंकि लोग इस समय में आपके रिएक्शन को, आपकी बातों को गलत मतलब देकर के सामने पोर्ट्रे कर सकते हैं, जिससे कि आपके लिए परेशानियां और ज़्यादा बढ़ जाएं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं मीन राशि की और आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का सात, अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखें तो सिक्सटी सेवन परसेंट सपोर्टिव है, पर ये वापस वही सिचुएशन आपके लिए आ चुकी है। किसके सामने बोलना है और किसके सामने झुकना है, अब इसका वापस से ध्यान रखना है, क्योंकि ऐसे समय में बाहरी लोग तो बड़े ही आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे, आपकी हर बात को यहाँ पे अच्छे से मानेंगे भी और उसका काम भी करेंगे, पर ऐसे ही समय में ओवरचार्ज भी करेंगे, आपसे अपना फायदा निकालने की कोशिश भी करेंगे। घर परिवार वालों से ऐसे समय में दूरियां जहां बनेगी, स्वास्थ्य का भी साथ नहीं मिलेगा और कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन जो है वो आप पर हावी होता नजर आ सकता है। खास तौर पे ऐसे समय में प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई भी डिसीजन है जल्दबाजी में मत लीजिएगा, अपने फैमिली के अगेंस्ट जाके मत लीजिएगा, या ये कहें फ्रेंड ऑफ अ फ्रेंड ने बोल दिया है कि हाँ ये चीज़ मिल जाएगी, इतने में दिलवा दूंगा, आप बस पैसे लेके आ जाओ, तो मान करके चलिएगा कि यहाँ पर बहुत बड़े तरीके से आपको चूना लगाने का प्रयास किया जा रहा है, बहुत बड़ा नुकसान देने का प्रयास किया जा रहा है, तो वहाँ पर कान खड़े हो जाने चाहिए हैं। ऐसे समय में प्रॉपर्टी से खास तौर पे दूरी बनाए रखिएगा। ससुराल पक्ष से भी इस समय में घर के अंदर ज़्यादा हस्तक्षेप देखने को मिलेगा। आपके घर के हर डिसीजन में उनका इंटरफेरेंस जो है ये घर परिवार वालों के और आपके बीच में डिस्प्यूट्स क्रिएट कर सकता है।
शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब हम बात कर रहे हैं विशेष उपाय की, यानी कि हमारे सनातन धर्म में और ज्योतिष शास्त्र में योगों का महत्वपूर्ण सबसे ज्यादा स्थान दिया जाता है। आपने अक्सर पंचांग में, कैलेंडर में द्विपुष्कर और त्रिपुष्कर योग लिखा देखा होगा, लेकिन होता क्या है, पता कैसे चलता है, ये योग कब बनते हैं, इनका फल क्या मिलता है और द्विपुष्कर योग कब बनता है। चाहे रविवार हो, मंगलवार हो या शनिवार हो, इनके दिन द्वितीय, सप्तमी या द्वादशी में से कोई भी तिथि हो और इन दो योगों के साथ इस दिन चित्रा, मृगशिरा और धनिष्ठा नक्षत्र हो, तब द्विपुष्कर योग बनता है। अब द्विपुष्कर योग में जिस कार्य को किया जाता है वो दो गुना फल देता है और इस योग का शुभाशुभ से कोई सीधा संबंध ना होकर इस दिन के आनंद आदि योग के फल को द्विगुणित अर्थात दो गुना करने से है। यानी कि द्विपुष्कर योग वाले दिन यदि कोई शुभ कार्य किया जाए तो उसके फल में दोगुनी वृद्धि होती है। वहीं इस योग वाले दिन कोई अशुभ मुहूर्त बना हो तो वो भी अपनी अशुभता में दो गुना वृद्धि करता है। यानी कि द्विपुष्कर योग वाले दिन मुहूर्त का विशेष ध्यान रखते हुए आपको कार्य करने चाहिए। तो आज यानी कि 11 अगस्त को रविवार के दिन द्विपुष्कर योग जो आपको साथ निभाने वाला है वो रहेगा पाँच बज के चौवालीस मिनट सुबह से लेके पाँच बज के सैंतालीस मिनट शाम के। पर इस बात का ध्यान रखिएगा कि राहुकाल का जो समय है उस समय को छोड़ते हुए आपको इसका उपयोग करना है, यानी कि साढ़े चार बजे तक शाम के आपको द्विपुष्कर योग का साथ निभाते हुए कोई भी कार्य करना हो, कोई भी खरीदारी हो तो ज़रूर करनी चाहिए। इसी के साथ में आज के एपिसोड में बस इतना ही। आशा करता हूं आपको आज का ये एपिसोड पसंद आया होगा और पसंद आया है तो अवश्य इस चैनल को लाइक करके, सब्सक्राइब करके मेरा और मेरी टीम का मोटिवेशन ज़रूर बढ़ाइएगा। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।